अलो फ्रेंद्स वेल्कम बाक टी यूरोडीप चनलर मोटा देख सकते हैं भी हमारे पास सामसंग S20 FE है और यह बिसिकली 5G वर्जन है अगर आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे noise cancellation के लिए इस side आप देखेंगे तो यहाँ volume rocker का placement है और यहीं पे आपको power button का इस्तेमाल किया गया अगर आप देखेंगे ध्यान से तो थोड़ा सा एक अलग design element देने का कोसिस किया गया है थोड़ा सा premiumness add करने के लिए यहाँ पे यह जो chassis है इस side का जो इसका lining है यह basically एक तरह से एक glossy metal का इस्तेमाल किया गया है और उपर पूरा polycarbonate का material इस्तेमाल किया गया है बट काफी अच्छी quality का है नीचे आपको यहाँ पे देखने को मिलता है antenna band अगर आपको clear view हो पा रहा हो तो दो antenna bands आपको यहाँ पे मिलते हैं देखने को और यहाँ पे आपको एक speaker grill मिलता है यह आपका है type C port यहाँ पे आपको primary mic मिल जाता है और इस side की बात करें तो बिलकुल कुछ भी नहीं मिलता है एक plane design है इस side का बट यहाँ पे आपको एक again antenna band देखने को मिल रहा होगा एक बहतर network reception के लिए क्योंकि यह 8 band को support करता है 5G को तो काफी बहतर चीज है एक तरह से आने वाले time में कोई भी 5G setup होता है तो सारे setup को I guess यह support कर पाएगा यहाँ पे आप देख पा रहा होगे इसका एक 6.5 इंच का super emolet display है जो full HD panel है और काफी कम chins आपको देखने को मिलते हैं नीचे और bezels अगर overall आप देखेंगे तो काफी कम है I believe 95% इसका screen to body ratio होना चाहिए अगर हम अंदर इसके software में enter करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि अभी यह जो security patch है इसको latest November का security patch मिल चुका है I guess अभी आपको clear view मिल पा रहा होगा यह 128 GB storage में आपको roughly 123 के approximate आपको free मिलता है in first time uses में अगर cameras की बात करें तो पीछे की तरफ आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे इसमें 12 plus 8 plus 2 megapixel का आपको camera मिलता है और यह इसका LED flash है और थोड़ा सा जो camera bump है वो उबरा हुआ है तो अगर आप किसी cover के साथ इसको इसको इस्तिमाल करते हैं तो आपको यह ध्यान रखना होगा कि जो cover हो उपर की तरफ से उठा हो नहीं तो यह आपका जो camera lens है इस पे scratches आपको definitely मिलने वाले हैं नीचे आपको यहाँ पर Samsung की badging देखने को मिलती है कुछ जो information आप phone purchase करते हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है तरह से fit to screen करने की कोशिश करने तो आप देख सकते हैं कुछ इतना clear आपको मिल जाता है किसी भी तरह का multimedia consumption में आपको issue होने वाला नहीं है एक बहतरीन super emulet panel का इस्तेमाल किया गया है तो overall जो multimedia experience है वो काफी बहतर होने वाला है और यहाँ पर आपका जो speaker है वो stereo speaker का setup है output निकलता है और यहाँ पर आपको display में यह basically notch में 32 megapixel का camera दिया गया है I hope अभी clarity आपको इस particular display की मिल रहे होगी अगर हम camera में enter करें तो एक बहतरीन camera setup यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है एक बहतर लेंस का अगर हम एक picture आपको ले करके capture करके दिखाने की कोशिश करें तो तो कुछ इतना area extra बढ़ जाता है और वहीं पर अगर एक 3x zoom में जाएंगे तो कुछ इतना zoom हो जाता है यह गर color का idea आपको लगना हो तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से एक object की help से हम आपको clearly दिखा दे रहे हैं कि कैसा आपको यहाँ पर camera quality मिलता है अगर pictures को आप एक camera it is one of the best possible device जो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है बहतरीन setup है यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो text है काफी clearly visible है और single take feature अगर आप देख पा रहे होंगे जो Samsung के user interface में मिलता है वो सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिलता है अगर यहाँ detail में जाएंगे तो slow motion भी मिलता है आपको portrait videos भी option मिल जाता है तो बहतर चीज़ है एक video में आपको कहीं से भी को issue नहीं होगा और इसमें आपको EIS का भी support मिलता है साथ में आपको optical image stabilizer OIS भी देखने को मिल जाता है काफी बहतरीन चीज़ है किसी भी purpose से आप एक तरह से समझ सकते हैं अगर कोई भी इस तरह का आपका video graphic का भी एक requirement रहता है तो definitely आप इस S20 FE 5G को consider कर सकते हैं यह एक छोटा सा एक तरह से overview था physical overview इस particular S20 5G FE का अगर आपको इसका किसी भी phone से compare करना है like I also have M51 जिसमें काफी जो viewers है confused रहते हैं तो अगर आपको comparison चाहिए तो आप comment box में drop कर सकते हैं दोनों devices इसका आपको speed और इस तरह से overall comparison प्रोवाइट कर देंगे I hope friends आपको वीडियो पसंद आया होगा अकर आपको वीडियो को पसंद किया तो like button प्रेस कर दीजिए most important thing मोव मोटरी चैनल को subscribe कर लिजिए देखते रहे हैं किसी और ऐसे ही interesting वीडियो में बाइबाइ तेल देंक य अज़ में प्रोव चैनल के वीडियो ।